आप सभी को मेरा नमस्कार, मैं अमित आपका स्वागत करता हूं LearnoHub में। LearnoHub the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, एसएसटी, Science जैसे सब्जेक्ट, वो भी एकदम फ्री एट LearnoHub.com। LearnoHub मतलब फ्री, फ्री है पर बेस्ट है। तो देखिए हमारा आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। देखिए क्या बोलता है इसमें, which of the following statements are true and which are false. ठीक है जी, ट्रू फॉल्स वाला हमारा क्वेश्चन है। देखिए फर्स्ट पार्ट क्या है, only one line can pass through a single point. क्या ऐसा पॉसिबल है, संभव है ऐसा? देखिए कोई भी एक सिंगल, एक ये पॉइंट दे रखा है हमको, ठीक है जी, ये कोई भी हमको पॉइंट दिया हुआ है, क्या ये बोल रहा है कि यहाँ से केवल एक ही लाइन पास हो सकती है क्या? ऐसा तो नहीं है। ये देखिए बहुत सारी, कितनी मर्जी आप यहाँ से लाइन जो है क्रॉस करवा लीजिए। तो ये स्टेटमेंट हमारी कैसी हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। चलिए सेकंड पे चलते हैं। There are an infinite number of lines which pass through the two distinct points. ठीक है जी, दो पॉइंट्स हमको दे रखे हैं। अब वो कह रहा है कि यहाँ से infinite number of lines pass out हो सकती हैं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, आप खुद करके देख सकते हैं। कोई भी एक लाइन खींचने के लिए मिनिमम दो पॉइंट्स हमको चाहिए ही होते हैं, ठीक है, इनके बीच में और कोई लाइन नहीं आ सकती है। तो that means ये जो हमारा सेकंड पार्ट है ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए थर्ड वाला क्या कहता है, देखिए a terminated line, a terminated line, ठीक है जी, आगे बढ़ना वो रुक चुकी है। A terminated line can be produced indefinitely on both the sides. ठीक है जी, अ टर्मिनेटेड लाइन, एक लाइन थी ये रुक चुकी है, वो दोनों तरफ बढ़ सकती है क्या? हाँ जी बिल्कुल बढ़ सकती है। चलिए तो ये कैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ट्रू। एक लाइन को जो है, लाइन की बच्चे प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। अच्छा, लाइन में और रे में क्या अंतर होता है? देखिए रे, ये जो एरो शो करते हैं ना, एरो का मतलब होता है कि इसको कहीं तक भी आगे तक हम लेकर जा सकते हैं। रे जो होती है, रे देखिए आपको दिखाता हूं, रे का क्या होता है, एक पॉइंट तो रहता है फिक्स और दूसरी तरफ इसका एरो रहता है। इसका एग्जाम्पल आपको मिलेगा सन। सन क्या है, एक सोर्स ऑफ लाइट है। मान लेते हैं सन है, सन से लाइट आ रही है, वो बहुत दूर तक कहीं तक भी वो जाती रहेगी जाती रहेगी, उसका एंड पॉइंट तो कुछ नहीं है। That means ये एरो तो शो करता है कि कहीं कोई एंड पॉइंट नहीं है, आगे बढ़ाई जा सकती है आवश्यकता अनुसार, ठीक है।
रे में और लाइन में इतना सा ही अंतर है। लाइन क्या है, दोनों तरफ बढ़ाई जा सकती है। ठीक है जी, चलो अब देखिए फोर्थ जो पॉइंट है वो क्या कहता है, if two circles are equal, अगर दो सर्कल हमको इक्वल दिए हुए हैं then their radii is equal. हाँ जी बिल्कुल होगी भाई। सर्कल हम लोग कैसे बनाते हैं, एक निश्चित हमारे पास में एक रेडियस होती है, ऐसे करके मान लिया कि एक रेडियस है, अब यहाँ से जो है ऐसे घुमा देते हैं इसको कुछ करके ऐसे, बहुत ही शानदार हमने जो है, चलिए कोई बात नहीं। देखिए दो सर्कल जब भी बराबर हो सकते हैं, कब, अगर उनकी रेडियस जो है बराबर, हमको दोनों की रेडियस बराबर होगी तभी तो सेम उससे वो मतलब गोला बन पाएगा, सर्कल बन पाएगा। ठीक है जी, चलिए तो ये जो है हमारा ट्रू है। फिफ्थ पॉइंट क्या बोलता है, इन गिवन फिगर, ये जो फिगर हमको दे रखी है ए बी बराबर में ए बी बराबर में पी क्यू, पी क्यू बराबर में एक्स वाई, ए बी तो इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। ठीक है जी, देन ए बी और एक्स वाई क्या बराबर होंगे क्या? हाँ जी बिल्कुल बराबर होंगे। ये जो है यूक्लिड्स का जो एक्सियम फर्स्ट है, एक्सियम फर्स्ट यही तो बोलता है, अगर एक चीज दूसरे के बराबर है, मतलब दो आपस में कोई चीज अगर बराबर है और तीसरी उनमें से किसी एक के बराबर है, तो वो आपस में कैसी होंगी, बराबर होंगी। देखिए आप एक चीज देखिए ना, स्टेटमेंट के थ्रू ए बी तो बराबर दे रखा है पी क्यू के, बट पी क्यू साथ ही साथ किसके बराबर दे रखा है, एक्स वाई के बराबर दे रखा है क्या? इसका मतलब ये तीनों ही बराबर हुए क्या? हाँ जी। तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि ए बी जो है इसके बराबर होगा, ए बी किसके बराबर होगा, एक्स वाई के। ठीक है जी, चलिए ये पार्ट आपका फिनिश होता है। अपने अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है, क्या दिया है, give a definition for each of the following terms. सभी के लिए हमको डेफिनेशन देनी है। Are there other terms that need to be defined first. ठीक है जी, अगर कोई ऐसी टर्म आएगी उसको डिफाइन कर देंगे। ठीक है जी, okay, what are they and how might you define them. चलिए ठीक है, फर्स्ट पार्ट को जो है डिफाइन करते हैं फटाफट से। पैरेलल लाइन कैसी होती है? पैरेलल लाइन ऐसी होती है जो कि कभी आपस में ना मिले। जैसे कि रेलवे ट्रैक आपने देखा होगा, वो हमेशा पैरेलल तो होता है, वो हमेशा मुड़ेगा, बट लेकिन उनके बीच का जो है वो अंतर सेम रहता है। ठीक है, जैसे कि एक लाइन तो मान लेते हैं, ये ए कोई लाइन गई हुई है ऐसे करके, ठीक है जी, और ऐसे ये बी, ये दो कोई हमको जो है लाइन दे रखी है, तो इनके बीच में डिस्टेंस जो है बराबर रहता है।
आई बात समझ में। सेकंड पार्ट है परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर क्या मतलब है, देखिए अगर कोई परपेंडिकुलर लाइन्स है, मतलब पता कैसे चलेगा कि कोई लाइन परपेंडिकुलर है कि नहीं है। कोई अगर ऐसे बिल्कुल सीधी हॉरिजॉन्टल अवस्था में कोई लाइन है, उसके ऊपर बिल्कुल ऐसे सीधी खड़ी होकर वर्टिकल, वर्टिकल, अ, टाइप में कोई लाइन ऐसे उसको कट कर जाए किसी पॉइंट पर और एंगल वहाँ पर बनता है 90 और 90 का, तो बोलेंगे कि ये दो जो लाइंस दी गई है ये कैसी हैं, परपेंडिकुलर है। ठीक है जी, परपेंडिकुलर लाइंस हैं ये। ठीक है, लाइन सेगमेंट, अभी देखिए लाइन सेगमेंट की बात करी जाए, लाइन आप सभी को जानते हैं। देखिए जैसे कि ये ए और ये ए बी करके एक लाइन हमको दी गई है। सेगमेंट का मतलब होता है हिस्सा, किसी भी चीज़ का हिस्सा। ठीक है, ए बी कोई लाइन है, इसका कोई बीच में से हिस्सा ऐसे उठा लेते हैं हम सी और डी, तो अब सी और डी क्या हो जाएगा, सी और डी हो जाएगा एक लाइन सेगमेंट, लाइन सेगमेंट हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए, और कोई भी लाइन को ड्रॉ करने के लिए मिनिमम हमको कितने पॉइंट्स चाहिए होते हैं, मिनिमम दो पॉइंट्स हमको चाहिए होते हैं, ये सभी जानते हैं। चलिए, रेडियस ऑफ द सर्कल, अब देखिए रेडियस ऑफ द सर्कल जो होती है ना, रेडियस ऑफ द सर्कल वही होती है, बीच में हमने मान लिया कि ये एक पॉइंट है हमारा, ठीक है, इस पॉइंट से सर्कल की बाउंड्री, सर्कल की ये जो बाउंड्री है जिसको सरकमफेरेंस भी हम बोलते हैं, सर्कल के सेंटर से लेके सर्कल के जो ये बाउंड्री है इसी को क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं, यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ होती है। ठीक है जी, चलो इसकी जो बाउंड्री है इसको बोलते हैं सरकमफेरेंस, जिसकी वैल्यू होती है टू पाई आर। सी हो गया ये इसका सेंटर, सी से इसको डिनोट करते हैं, और ये है आर, आर होती है रेडियस यानी कि लेंथ, लेंथ बिटवीन किस किस के बीच की लेंथ है ये, सी एंड सॉरी सरकमफ्रेंस और सेंटर के बीच की। ठीक है जी, चलिए फोर्थ हमारा बचता है स्क्वायर। स्क्वायर क्या होता है, स्क्वायर एक ऐसी क्वांटिटी है, इसको क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं। क्वाड्रिलेटरल यानी कि क्वाड, क्वाड का मतलब चार और लेटरल का मतलब साइड, जिसकी चार साइड हो, चार भुजाएँ हो जिसकी, सभी साइड इसकी कैसी रहती हैं, बराबर रहती है, और सारे एंगल इसके कैसे रहते हैं, 90 डिग्री के रहते हैं। ठीक है जी, और जहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर एक और है, जैसे ये वर्टिसेस इनको बोलते हैं, वर्टिसेस, ठीक है, जहाँ पर दो लाइन ऐसे कट कर जाएँ, इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, वर्टेक्स या वर्टिसेस।
ठीक है, और इसमें कोई पॉइंट मेरे हिसाब से नहीं बचा आपका। चलिए ये पार्ट भी आपका फिनिश होता है, अपने अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। देखिए क्या बोल रहा है ये, given any two distinct point, दो अलग-अलग पॉइंट जो है हमको दे रखे हैं ए और B, there exist a third point C. चलिए C, uh, which is in between A and B. देखिए एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है, ए और बी, इनके बीच में कहीं यहाँ पर एग्जिस्ट करता है क्या, पॉइंट सी। ऐसा फर्स्ट वाले में बोल रखा है, फर्स्ट जो हमारी स्टेटमेंट है उसमें ऐसा बोल रहा है। सेकंड में क्या है देखिए, there exist at least three points, तीन पॉइंट्स की यहाँ पर बात चल रही है, that are not on the same line, जो कि सेम लाइन में नहीं है, कहीं पर भी ये हो सकते हैं। ठीक है जी। चलिए अब क्या है कि do these postulates contain any undefined term. हाँ जी, अनडिफाइंड टर्म यहाँ पर किसको बोल सकते हैं, ना तो हमको केवल, अ, पॉइंट्स भी ठीक से नहीं बताए हैं। ठीक है जी, इस वाले में तो पता ही नहीं है कौन सा बी पहले बाद में क्या से क्या हिसाब है इसमें। ठीक है जी, और दूसरी बात यहाँ पे जो है, अगर अनडिफाइंड टर्म्स की बात करी जाए तो कोई प्रॉपर जानकारी हमको यहाँ से किस किस की नहीं मिलती है, पॉइंट्स के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती है। और दूसरी बात, लाइंस के बारे में जानकारी नहीं मिलती है, केवल पॉइंट्स ही बता रखे हैं इसने कि जी ए और बी पॉइंट है, उसके बीच में कहीं सी पॉइंट है, कहाँ है, कितनी दूरी पर है, वो सब नहीं हमको पता। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट पे, आर दीज पोस्टुलेट्स कंसिस्टेंट। हाँ जी, कंसिस्ट, कंसिस्टेंट क्यों है, देखिए फर्स्ट में तो वो बोल रहा है कि वो सेम लाइन में है, ठीक है जी, सेम ही लाइन के अंदर है वो, ठीक है जी, मतलब एक ही उस पर है, एक ही पाथ पर है, ठीक है, मतलब इन दोनों के बीच में तीनों के तीनों पॉइंट जो है एक ही उस पर है। और सेकंड में क्या बताता है कि वो अलग-अलग है, डिफरेंट डिफरेंट जो है उनकी पोजीशन है, डिफरेंट पोजीशन ऑफ पॉइंट्स। ठीक है जी, दो रीजन यहाँ पर ये हो जाते हैं। और उसके बाद में देखिए ये जो, आ, क्वेश्चंस हैं ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट ये नहीं रहते हैं, पर चलिए कोई बात नहीं, इनको पढ़ना तो है ही। चलिए देखिए, do they follow from Euclid's postulates, okay, do they follow from Euclid's postulate. देखिए यूक्लिड यूक्लिड के जो पोस्टुलेट्स थे ना, पोस्टुलेट्स क्या होते हैं, पोस्टुलेट्स ऐसे होते हैं जो कि केवल ज्योमेट्रिकल जो हमारी टर्म्स होती हैं वहाँ पर काम आते हैं, और एक्सियम्स कैसे होते हैं वो थ्रू आउट पूरे के पूरे मैथमेटिक्स में काम आते हैं। दोनों में ये मेजर सा डिफरेंस है। ओके, अब देखिए ये पॉइंट्स वाली जो बात है ना बच्चे, ये एक एक्सियम फॉलो करता है जो कि पोस्टुलेट्स जो है हमारा ये फॉलो नहीं करता है। तो थर्ड वन में आ जाएगा नहीं, एक एक्सियोम है वो फॉलो करता है, एक्सियम को तो ये फॉलो करता है दो पॉइंट, जहां पे ये बताया जाता है कि अगर दो अलग-अलग कोई पॉइंट हमको दे रखे हैं उसके बीच में क्या है, उसके बीच में कोई लाइन क्रॉस करेगी। ऐसा तो हमने एक्सियोम पढ़ा है, बाकी पोस्टुलेट ऐसा हमने कोई नहीं पढ़ा है। ठीक है जी, तो ये आपका जो है आंसर था। तो इसी के साथ अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है, क्या बोलता है, if a point C lies between two points, कौन से कौन से पॉइंट के बीच में लाई कर रहा है, ए और बी के, सच दैट, ओके ए और बी कोई दो पॉइंट दे रखे हैं हमको, सच दैट ए सी बरा, ठीक है जी, ये कहीं पॉइंट मान लेते हैं सी लाई कर गया इन दोनों के बीच में। अब क्या बोलता है, सच दैट ए सी बराबर में बी सी, कुछ ऐसे है कि ये ए सी जो है ना बराबर में बी सी, इन दोनों की डिस्टेंस जो है बराबर दे रखी है। अब प्रूफ क्या करना है हमको, प्रूफ करना है जी A C is equal to half of कितना, ए बी के। ये हमको क्या करना है, प्रूफ करना है। ठीक है जी, explain by drawing the figure, figure तो हम बना चुके हैं। चलिए अब अगर हम ऐसा कर दें कि दोनों साइड, देखिए निकालना क्या है, ए सी को प्रूफ करना है हमको। ठीक है, तो ए सी को जो है ना दोनों तरफ ऐड करवा दीजिए, add A C both side, both side add करवाने पर जो है ना, देखिए A C plus A C two A C हुआ, बी सी, बी सी प्लस में ए सी, क्या इसको हम पूरा ए बी लिख सकते हैं क्या? टू इधर मल्टीप्लाई में है, इधर ये हाफ हो जाएगा। क्या ये प्रूव हो चुका है क्या? हाँ जी, तो बड़े इजीली हमने ये प्रूव कर दिया है। ये पार्ट आपका जो है समाप्त होता है। अपने अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। देखिए क्या बोलता है ये। देखिए क्वेश्चन जो फोर गया अभी लास्ट जो क्वेश्चन हमने किया है, point C is called the mid point of a line segment A B. एक लाइन सेगमेंट थी हमारे पास में ए और बी, इसका मिड पॉइंट था C. Prove that every line segment has only one, one and only one mid point, केवल एक ही मिड पॉइंट किसी लाइन का हो सकता है, ये हमको प्रूव करना है। ठीक है जी, अब ये प्रूव कैसे करेंगे, हम कहीं और एक पॉइंट मान लेते हैं, ठीक है, उसको हम नाम दे देंगे कि भाई ये भी एक इसका मिड पॉइंट है। फिर उसके बाद में देखते हैं क्या होता है। चलिए मान लेते हैं कि ये यहाँ पर कहीं पॉइंट डी लाई करता है। अब मान लेते हैं कि let D is mid point of A B, ठीक है जी, D is another mid point, ठीक है जी, एक और मिड पॉइंट है क्योंकि ऑलरेडी हमको सी जो है दिया गया है। अब सी इज मिड पॉइंट, किसका मिड पॉइंट, ए और बी लाइन सेगमेंट का, ये हमको क्या है, गिवन है। <clears throat> देखिए डी की सहायता से, अगर ये डी इस लाइन का मिड पॉइंट है, इस फर्स्ट स्टेटमेंट से हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास में ये कुछ ऐसा आ जाएगा। अगर डी मिड पॉइंट है इसका मतलब A D is equal to D B, दोनों की डिस्टेंस बराबर रहने वाली है अगर वो मिड पॉइंट है तो। इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर 1। और इस स्टेटमेंट से हमारे पास में क्या बनेगा एक्सप्रेशन, देखिए अगर सी मिड पॉइंट है जो कि हमको गिवन दे रखा है तो वहाँ से क्या बनेगा, A C is equal to कितना, C B, equation number second. क्या ऐसा ही बनने वाला है? हाँ जी। अब देखिए दोनों इक्वेशन को जो है माइनस करवा देते हैं। अब A D minus A C is equal to कितना, डी बी माइनस का सी बी। क्या ऐसा ही होने वाला है? हाँ जी बिल्कुल। A D minus A C, A D minus A C, इन दोनों का जब अंतर निकालेंगे तो क्या डी सी यहाँ बचेगा क्या? वो भी कैसा, माइनस का, क्योंकि देखिए ए सी बड़ा यहाँ पे शो हो रहा है कि नहीं, ए सी बड़ा है, ए सी और ए डी का अंतर माइनस का डी सी आ गया कि नहीं आया। चलो उसके बाद D B minus C B, D B minus C B कितना बचेगा, प्लस का डी सी, ये इधर आएगा तो माइनस का टू डी सी हो जाएगा, भाई ये प्लस का है, इधर आएगा तो माइनस का टू डी सी हो जाएगा ना, बराबर में जीरो। डी सी ये माइनस का टू है, इसको इधर भेज देंगे जीरो हो जाएगा, तो डी सी बराबर में जीरो। अब जानते हैं इसका मतलब क्या है, डी सी यानी कि इनके बीच की दूरी कितनी है, डिस्टेंस कितनी है, ये जीरो है। इसका मतलब डी और सी जो है ना, डी एंड सी ये कैसे करेंगे, कोइंसाइड, कोइंसाइड हो जाएँगे, एक के ऊपर एक पॉइंट आएगा, कोई यहाँ पर डिस्टेंस इसके बीच में नहीं रहने वाली है। तो ये चीज यही शो करती है कि केवल ओनली वन मिड पॉइंट, केवल एक ही मिड पॉइंट जो है रह सकता है किसी भी लाइन का।
चलिए आई बात समझ में? चलिए बहुत अच्छे। देखिए ये पार्ट जो है आपका समाप्त होता है, अपने अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है। देखिए क्या दिया गया है इसमें, इस फिगर की बात चल रही है। इफ ए सी बराबर में A B D, okay, A C बराबर में कितना दिया हुआ है बी डी, देन प्रूव करना है हमको ए बी बराबर में सी डी के, ए बी बराबर में सी डी, ये हमको जो है प्रूव करना है। चलो जी आ जाओ। देखिए सबसे पहले तो ए सी बराबर में कितना दे रखा है बी डी, ये तो हमको दिया है जी गिवन। ए सी, ए सी देखिए ये पॉइंट यहाँ बीच में आ रहा है क्या, क्या हम इसको ए सी को तोड़कर ऐसा लिख सकते हैं, ए सी के प्लेस पर हम कैसा लिख सकते हैं, ए बी प्लस में बी सी, बात तो बराबर है ना। देखिए ए सी बराबर में कितना दिया हुआ है, A B plus B C अगर कर दे तो पूरी हमको ए सी मिल जाएगी क्या? हाँ जी बिल्कुल मिल जाएगी। अब देखिए बी डी के प्लेस पर क्या लिख सकते हैं, बी और डी, यहाँ से लेकर ये पूरी डिस्टेंस, क्या हम इसको ऐसे तोड़कर लिख सकते हैं बी सी प्लस में सी डी, है कि नहीं? चलिए बी डी के प्लेस पर क्या लिख दीजिए, बी सी प्लस में सी डी लिख दिया। चलिए अभी देखिए दोनों तरफ बी सी बी सी है, या तो यहाँ से काट दीजिए या एक को उठाकर इधर ले आइए, प्लस माइनस हो जाएगा, कट जाएगा, कितना आ गया। और यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं, क्यों है ऐसा कि भाई ए सी तो जो है ना ए बी प्लस में बी सी है और बी डी जो है उसको हम लिख सकते हैं बी सी प्लस में बी डी। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं A B is equal to C D, यही तो हमको प्रूफ करना था। चलिए तो ये पार्ट देखिए आपका खत्म होता है और अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट पार्ट हमारे सामने आ चुका है, क्या दिया गया है इसमें, वाई इज एक्सियोम 5, ठीक है जी, एक्सियोम जो 5 है हमारा, in the list of Euclid's axioms, Euclid's के जो एक्सियोम है उसमें जो नंबर 5 की यहाँ पर बात चल रही है, considered a universal truth, universal truth यानी कि जिसको झुटलाया नहीं जा सकता ब्रह्मांड में कहीं भी, सब जगह वो एप्लीकेबल है। Note that question is not about the fifth postulate, यहाँ पर फिफ्थ पोस्टुलेट के बारे में नहीं पूछा गया है। अब देखिए फिफ्थ जो इसका एक्सियोम है वो बोलता क्या है, एक्सियोम नंबर जो 5 है ना इसका, वो ये कहता है कि Whole is greater than the part. Whole का मतलब कोई भी पूरी चीज़ है। मान लेते हैं कि हमारे पास में एक चॉकलेट थी, ये कुछ ऐसी चॉकलेट थी हमारे पास में, ठीक है जी। अगर इसमें से एक पीस ये वाला हम निकाल लें या ये वाला निकाल लें, जितना मर्जी पार्ट निकाल ले वो हमेशा छोटा रहेगा ना इस पूरी चीज़ से, रहेगा कि नहीं रहेगा? तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ है ये, ठीक है जी। और एक एग्जाम्पल और आप ऐसे देख सकते हैं, जैसे कि हमारे मम्मी और पापा होते हैं, उनके बच्चे हैं जैसे कि हम हैं, ठीक है। हमारी एज कितनी भी बड़ी हो जाए, हमारी एज उनसे हमेशा छोटी ही तो रहने वाली है ना, रहेगी कि नहीं? तो यही चीज़ है कि इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ है। आप किसी पर भी कहीं पर भी इसको एग्जाम्पल में फिट करके देख सकते हैं। देखिए आज की वीडियो खत्म होती है, मुझे उम्मीद है सारे क्वेश्चन क्लियर रहे होंगे। कोई डाउट है, सजेशन है, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।